नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही अलग है और मैं आपको सावधान भी करना चाहूँगा कि आप ऐसा ना करें, क्योंकि दोस्तों अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। और दोस्तों बिजली का बिल ज़्यादा क्यों देना पड़ता है, इसी विषय पे आज बात करेंगे कि जो हमारे घरों में बिजली का बिल ज़्यादा आता है और वो हम लोग क्या गलतियाँ करते हैं वो सब जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो दोस्तों हमारा बिजली का बिल ज़्यादा क्यों आता है और लोग चोरी भी करते हैं बिजली का, तो दोस्तों उसका आपको नुकसान बहुत ज़्यादा उठाना पड़ता है। अगर कोई भी करता हो तो आप उसे रोकें, और अगर आप खुद कर रहे हैं ऐसा तो प्लीज़ ऐसा मत करें। अब दोस्तों चोरी मतलब कैसा हुआ, इसे मान लीजिए कि जो हमारे घर के बाहर मीटर लगा होता है या अधिकतर घर के बाहर लगा होता है, लेकिन कई कई जगह पे घर के अंदर में लगा हुआ है। तो वहाँ पे लोग क्या करते हैं कि मान लीजिए ये हमारा कोई मीटर है, ठीक है। अब हम जो बिजली का मीटर जो लगा हुआ है वो घर के अंदर लगा हुआ है, तो क्या करेंगे, ये हमारा इनपुट हो गया जो खंभे से डायरेक्ट आता है सप्लाई, ठीक है। ये खंभा है जो सप्लाई यहाँ से सीधा आ जाएगा फेस न्यूट्रल 220 वोल्ट। तो उसमें क्या करेंगे, यहाँ से सप्लाई आएगा और फिर यहाँ से जो है आउटपुट निकल जाएगा, ये हमारे लोड पे चला जाएगा, मतलब जिसके MCB के थ्रू। अब दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं कि बिजली का बिल ना देना पड़े, उसमें क्या करेंगे, ये मतलब इस इनपुट से जो आउटपुट निकल रहा है इससे खाली जो घर के कम लोड हैं वो ही चलाएंगे। जैसे मतलब आपका लाइट हो गया या फिर पंखा, बस। अब अगर ठंडी का दिन है, ठंडियों में की बात कर रहा हूँ मैं, तो उसमें क्या करेंगे, यहाँ से वायर में कट लगा के यहाँ से मेन लोड, मेन जो बड़े बड़े जो वाटेज के उपकरण हैं उनको जोड़ देंगे। अब इसमें क्या होगा कि अब आपका जो इसके थ्रू आ रहा है जो वायर, तो उसी का बिजली का बिल आएगा, इसका नहीं आएगा। लेकिन अगर कभी UPPCL का रेट पड़ा तो अगर इसमें पाया गया तो दोस्तों इसमें आपको बहुत भारी नुकसान देना पड़ सकता है। वो क्या, मान लीजिए कि आपके घर का लोड मान लीजिए 10 किलोवाट का है और आपने इसको ऐसे जोड़ रखा है, तो फिर आपको अगर UPPCL ने अगर रेट डाली तो अगर आपने ऐसा कर रखा है तो आपको यहाँ पे अगर 10 किलो वाट का जो बिजली का बिल मान लीजिए 200 रुपये आ रहा होगा, तो अगर इन्होंने ऐसा देख लिया तो आपको यहाँ पर 2 लाख रुपए तक का जुर्माना आपको देना पड़ सकता है। वो क्यों? क्योंकि दोस्तों ये तो आपको पता है कि हम ये काम हमने अभी किया है, लेकिन ये चीज़ ये सोचेंगे कि आप ये बहुत दिन से कर रहे हैं तो आपको ये देना ही पड़ेगा, अगर आप नहीं देंगे तो आपको जेल भी जा सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा ना करें। दूसरा क्या करते हैं कि जैसे गाँव में घरों में कि जैसे मान लीजिए ये खंभे हैं, ठीक है, और यहाँ पे कटिया फंसा लिया। कटिया तो आप समझते ही होंगे, कटिया ऐसे होता है, कटिया फंसा लिया, यहाँ पे तार जोड़ लिया। अब दोस्तों फिर कभी जब UPPCL का रेट पड़ेगा तो जब छापा पड़ेगा तो जिसके घर से भी ऐसा होगा तो दोस्तों जाहिर सी बात है उससे तगड़ा जुर्माना वसूला जाएगा। तो दोस्तों ऐसा ना करें। अब दोस्तों बिजली का बिल ज़्यादा क्यों आता है? दोस्तों इसका एक कारण ये भी हो सकता है, दोस्तों बहुत सारे कारण हैं, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, लेकिन एक छोटा सा आपको बता रहा हूँ एग्जाम्पल। मान लीजिए कि आपके घर का जो लोड है वो 2 किलोवाट का है, ठीक है, और आप मान लीजिए 2 किलोवाट का लोड है और आप इसमें बिजली का बिल सपोर्टेड मान लीजिए 300 रुपये आ रहा महीना। अब अगर आप 2 किलोवाट से ज़्यादा का अगर आप यूनिट खर्चा कर रहे हैं तो फिर वहाँ पे आपको ज़्यादा का बिल देना पड़ेगा, उसमें आप चोरी नहीं कर सकते हैं। और चोरी ना ही करें, क्योंकि दोस्तों अगर आप बिजली का बिल नहीं जमा करेंगे तो हमारी गवर्नमेंट बहुत घाटे में जाएगी और वो हमारे लिए नई नई योजना और चीज़ें को नहीं इम्प्रूव कर पाएगी, नहीं हमारे लिए अच्छा चीज़ दे पाएगी। और दोस्तों बिजली का बिल कम आए उसके लिए आप बहुत सारे काम भी कर सकते हैं। जैसे कई कंपनियां पावर सेविंग डिवाइसेस जो बनाती हैं, जैसे हैवल्स हो गया और पॉलीकैब हो गया, ठीक है। पॉलीकैब के बहुत सारे इक्विपमेंट आते हैं, वायर भी आता है। जो दोस्तों ये एनर्जी सेविंग डिवाइस बनाते हैं, जो इसके बाद मतलब जो ये हमारा मीटर से वायर निकला आउटपुट, इसके बाद फिर हमारे एमसीबी में, फिर एमसीबी से जो आउटपुट निकलेगा वो पावर सेविंग डिवाइस के थ्रू होकर निकलेगा। तो इससे क्या होगा कि कुछ हद तक पावर सेविंग हो जाती है। और दोस्तों पावर सेविंग बिजली के बिल ज़्यादा ना, आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। जब भी आप घर से बाहर निकलें तो लाइट ऑफ करके निकलें, ठीक है, तो उससे आपका क्या होगा, बिजली का बिल कम आएगा। अभी दोस्तों मैं आपको एक बात बताऊं, मेरे घर के बगल में एक लोग ने ऐसे ही किया हुआ था कि उन्होंने ठीक इसी तरीके कर रखा था, जो इनके लाइट और हल्के हल्के उपकरण थे उसको उन्होंने इसके आउटपुट से जोड़ रखा था, बाकी इसको कर रखा था। तो उनके ऊपर दोस्तों 50,000 रुपये का जुर्माना आया हुआ है और उनको ये देना पड़ेगा। और दोस्तों उनका कनेक्शन भी कट चुका है, जब वो 50,000 रुपये जमा करेंगे तभी उनका कनेक्शन जुड़ेगा।
और दोस्तों बहुत से लोग ऐसा भी करते हैं कि इस मीटर से छेड़छाड़ कर देते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ इस मीटर में के ढक्कन में सरकारी जो होता है वो सील लगा होता है, कोई इस तरीके का सील लगा होता है। अगर ये सील टूटा हुआ है तो भी अगर UPPCL का आदमी अगर रीडिंग लेने आया तो अगर ये सील टूटा हुआ मिलेगा तो भी इस पर आपका कनेक्शन भी कर सकता है, ऐसा रूल है। तो दोस्तों बिजली के मीटर के से कुछ भी छेड़छाड़ ना करें और जितना बिजली का बिल आए उसे सही समय पे टाइम पे उसको देते रहें, तो आपके ऊपर ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आएगी। दोस्तों बहुत से लोग बिजली का बिल नहीं देते हैं तो दोस्तों फिर बाद में जब उनका बिजली का बिल आता है तब उनको बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं वो कि इतना बिल कैसे आ गया। तो दोस्तों इस बात का विशेष ध्यान रखें और बिजली का बिल सही सही समय पे सही टाइम पे जमा करते रहें। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और अगर मैंने कुछ गलत बताया हो तो दोस्तों मुझे आप कमेंट करके बताइएगा।